हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ part two perimeter and area का, जो कि class 7 से रिलेटेड है। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को देखने से पहले आप इसका पार्ट वन जरूर देखिए, क्योंकि पार्ट वन में मैंने square से रिलेटेड सभी फॉर्मूले बताए हैं और कुछ क्वेश्चंस भी कराए हैं। अगर हमें area निकालना हो square का या perimeter निकालना हो, और अगर perimeter और area ऑलरेडी गिवन हो तो उससे साइड किस तरह से निकाली जाए वो सभी उसमें है, तो आप उसे चेक कर सकते हैं। और पार्ट टू के अंदर मैं करने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने एनसीईआरटी बुक से लिए हैं। और इन क्वेश्चंस को करने से पहले मैं आपको rectangle के फॉर्मुलेज बताऊंगा, उसके बाद हम ये क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर जो मैंने फिगर बनाई है ए बी सी डी, ये एक rectangle है। और rectangle में खासियत ये होती है कि इसकी जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती है, मतलब ए बी की लेंथ जितनी होगी उतनी ही लेंथ सी डी की होगी। उसी तरह से यहाँ ए डी की जो लेंथ होगी वही लेंथ बी सी की होगी। अगर यहाँ पर ए डी फाइव सेंटीमीटर है तो बी सी फाइव सेंटीमीटर होगा। अगर ए बी टेन सेंटीमीटर है तो सी डी भी टेन सेंटीमीटर होगा। तो पैरामीटर का मतलब क्या होता है कि सारी बाउंड्री जो है उनका सम, मतलब जितनी भी इसकी साइड्स हैं इसका अगर सम कर दिया जाए तो पैरामीटर निकलेगा। तो अगर हम देखें यहाँ पर दो हमारी यहाँ लेंथ है, ये हमारी लेंथ कहलाएगी। जैसे कि ए बी जो है वो यहाँ क्या है हमारी, यहाँ भी ये लेंथ है, और जो बी सी है ये हमारी यहाँ पर ब्रेथ है। तो दो ब्रेथ है और दो लेंथ है। तो इस तरह से जो पैरामीटर ऑफ rectangle का फॉर्मूला बनता है वो होता है टू मल्टीप्लाई ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ। इस तरह से हम इसको लिखेंगे कि पैरामीटर जो है वो होगा two multiply length plus breadth. आगे देखते हैं, अगर हमें यहाँ लेंथ निकालनी हो rectangle की, अगर पैरामीटर गिवन हो तो उसके लिए फॉर्मूला होता है कि पैरामीटर पहले हम ऊपर लिखेंगे, अपॉन में टू करेंगे और माइनस, अब लेंथ निकालनी है तो यहाँ पर लिखेंगे हम ब्रेथ। तो ये फॉर्मूला बन जाता है लेंथ निकालने का। अगर हमें rectangle की लेंथ निकालनी हो, अगर पैरामीटर हमें ऑलरेडी गिवन हो तो हम क्या करेंगे, पैरामीटर अपॉन टू, मतलब पैरामीटर को टू से हम डिवाइड करेंगे, जो भी आंसर आएगा उसके बाद हम ब्रेथ को माइनस कर देंगे तो हमारी यहाँ लेंथ फाइंड आउट हो जाएगी। अब यहाँ पर नीचे है ब्रेथ निकालनी हो rectangle की, जब पैरामीटर गिवन हो तो उस केस में हम क्या करेंगे, फॉर्मूला वही चलेगा। देखिए पैरामीटर अपॉन में टू, अब क्योंकि हमें यहाँ ब्रेथ निकालनी है तो हम क्या करेंगे, माइनस लेंथ करेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से perimeter upon two minus length करके हमारे पास ब्रेथ का आंसर जो है वो आ जाएगा। अगर हमें area निकालना हो rectangle का तो, तो देखिए अगर हमें area निकालना हो rectangle का तो हम करेंगे लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। ठीक है, लेंथ को ब्रेथ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें area जो है वो मिल जाएगा rectangle का। अब फॉर्मूला है कि लेंथ निकालनी होगी rectangle की जब area हमें ऑलरेडी पता हो, तो अगर हमें area मालूम है तो हम इसको किस तरह से निकालेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले हम ऊपर लिखेंगे Area, क्योंकि हमें यहाँ लेंथ निकालनी है तो हम अपॉन में लिखेंगे इसके ब्रेथ। तो इससे ईजिली हम इसका लेंथ जो है फाइंड आउट कर लेंगे rectangle का। अगर हमें Area गिवन होगा तो Area अपॉन में ब्रेथ करेंगे। और इसी तरह से ये फॉर्मूला भी हम बना लेंगे। ब्रेथ निकालनी हो तो क्या करेंगे हम, Area ऊपर लिखेंगे यहाँ पर, यानी कि Area of rectangle ऊपर लिखेंगे, इसमें भी लिख देते हैं ऐसे Area of rectangle अपॉन में यहाँ पर आ जाएगी लेंथ rectangle की। ये सभी फॉर्मूला जो है अपने माइंड में रखने हैं क्वेश्चन करते समय। तो चलिए अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन वन में हमें दिया है the area of square park is the same as of rectangular park. मतलब एक square पार्क है उसका जो Area है वो रेक्टेंगुलर पार्क के Area के बिल्कुल सेम है। If the side of square park is 60 metre, अगर square की जो साइड है पार्क की, यानी कि square पार्क की साइड जो है वो 60 मीटर है, and the length of rectangular park is 90 centimetre, और जो लेंथ है रेक्टेंगुलर पार्क की वो 90 सेंटीमीटर है। Find the breadth of rectangular park. तो हमें यहाँ रेक्टेंगुलर पार्क की ब्रेथ को फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले अगर हम देखें, हमें यहाँ ये मालूम है कि area of square park area of rectangular park के बिल्कुल इक्वल है, तो इसी का यूज करेंगे हम। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे कि Area of square park यहाँ पर बराबर है Area of rectangular park के। अब जैसा कि हम जानते हैं कि Area of square park क्या होगा, वो होता है साइड मल्टीप्लाई साइड, ठीक है। ये हम पार्ट वन में सीख चुके हैं ऑलरेडी। और Area of rectangular park हमने अभी सीखा था, वो क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। अब यहाँ पर अगर हम देखें क्या क्या चीज़ हमें मालूम है, तो यहाँ पर हमें जो square की साइड है वो हमें यहाँ मालूम है ऑलरेडी, तो हम वो लिख लेंगे। इसके अलावा हमें और क्या मालूम है, हमें लेंथ भी मालूम है रेक्टेंगुलर पार्क की, तो वो भी हम लिख लेंगे। देखिए यहाँ पर हमें मालूम है ये 60 है साइड जो है, यहाँ पर लेंथ जो है वो भी हमें मालूम है कि 90 है। हमें यहाँ ब्रेथ नहीं मालूम है rectangle की, तो हम यहाँ पर ब्रेथ जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। हम क्या करेंगे कि ये जो 90 है मल्टीप्लाई की फॉर्म में यहाँ, ये डिवाइड में चला जाएगा नीचे, ये डिवाइड की फॉर्म में आएगा इस तरह से, और is equal to यहाँ रह गया हमारे पास ब्रेथ। और ब्रेथ जो है वो किसकी है, ये रेक्टेंगुलर पार्क की ब्रेथ है ये, जो हमें यहाँ पर फाइंड आउट करनी है। तो अब यहाँ पर हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, तो ईजिली हम निकाल पाएंगे ब्रेथ को। तो यहाँ देखिए जीरो से जीरो ये कट गया, उसके बाद मैं थ्री से काट देता हूँ उसको, थ्री टू जा सिक्स और यहाँ थ्री थ्री जा नाइन। अब थ्री से सिक्सटी काट सकते हैं हम, तो थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, तो जीरो ये वाली लग गई। अब यहाँ ट्वेंटी मल्टीप्लाई टू ये बचा, तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई टू करते हैं तो हमारे पास आ जाता है फोर्टी। तो फोर्टी जो है हमारे पास यहाँ क्या आ गई है, ब्रेथ आ गई है। और अगर हम इसकी यूनिट देखें तो मीटर में, तो हम इसे यहाँ लिखेंगे फोर्टी मीटर। तो ये ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगुलर पार्क जो है वो हमें यहाँ पर इजीली फाइंड आउट हो गई है, जो हमसे पूछी गई थी क्वेश्चन में।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया है a wire is in the shape of rectangle, its length is 40 centimetre and breadth is 22 centimetre. तो एक वायर जो है वो rectangle की शेप में है और उसकी लेंथ 40 सेंटीमीटर है और ब्रेथ 22 सेंटीमीटर है। If the same wire is rebend in the shape of a square, अगर हम उसी वायर को दोबारा मतलब रीबेंड करें, उसको मतलब सीधा करके फिर उससे मोड़े किस शेप में, square की शेप में, तो what will be the measure of each side, मतलब उस square की साइड कितनी होगी। Also find which shape encloses more area, और आपको ये भी बताना है यहाँ पर कि किस की, कौन सी शेप जो है वो ज्यादा Area एनक्लोज करती है, मतलब उसमें ज्यादा Area आता है, मतलब square की फॉर्म में ज्यादा Area है या फिर rectangle फॉर्म में ज्यादा Area है। तो इसको करने से पहले देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, एक वायर जो कि rectangle की शेप में है उसे हम क्या बना रहे हैं, उसे square बना रहे हैं, उसको रीबेंड करके square बना रहे हैं। तो it means in दोनों के जो पैरामीटर हैं वो आपस में एक दूसरे के इक्वल होंगे, ठीक है। तो हम इससे, क्योंकि सेम वायर जो थी वो rectangle की फॉर्म में थी और हमें उसे क्या करना है, उसे square की फॉर्म में डालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे कि यहाँ पर पैरामीटर ऑफ, क्योंकि rectangle की फॉर्म में, तो यहाँ हम लिखेंगे पैरामीटर ऑफ rectangle यहाँ बराबर होगा पैरामीटर ऑफ square के, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पर इस तरह से रेक्टेंगुलर फॉर्म में ये थी और हम इसको रीबेंड कर रहे हैं square की फॉर्म में, तो दोनों के पैरामीटर जो है एक दूसरे के बराबर होंगे। तो यहाँ पैरामीटर ऑफ rectangle जो है वो हम लिख लेते हैं, क्या होता है, हमने अभी सीखा था कि वो होता है टू लेंथ प्लस ब्रेथ, और पैरामीटर ऑफ square होता है फोर मल्टीप्लाई साइड, जो कि हमने पार्ट वन में सीखा था। अब यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर लेंथ और ब्रेथ तो पुट कर सकते हैं, तो लेंथ जो है वो है फोर्टी, ब्रेथ जो है वो है ट्वेंटी टू यहाँ पर, और यहाँ फोर इंटू यहाँ साइड हमें नहीं मालूम है तो हम साइड निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको प्लस कर लेते हैं। अब यहाँ टू वन जा टू, टू टू जा फोर, और यहाँ टू से ही कट जाएगा, टू थ्री जा सिक्स और टू वन जा टू। तो इस तरह से थर्टी वन जो है इसकी यूनिट सेंटीमीटर में, तो थर्टी वन सेंटीमीटर जो है वो side of square जो है इसका आंसर आ जाता है हमारे पास। अब देखिए हमें यहाँ पर साइड जो है वो पता चल चुकी है। अब इसके बाद हमें ये भी पूछा था कि किसका Area ज़्यादा होगा इन दोनों में से, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसका तो निकाल ही लिया है कि हर एक साइड की मेजर क्या होगी, तो हर एक साइड की मेजर जो है थर्टी वन होगी, लेकिन हमें यहाँ ये बताना है कि किसका Area ज़्यादा होगा। तो हम दोनों के Area फाइंड आउट कर लेते हैं। तो area of rectangle जो है उसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था क्या होता है, L into B, length into breadth, यानी कि लेंथ कितनी है 40 और ये है 22। जब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है 880। अब ये सेंटीमीटर square, सेंटीमीटर square आ गया क्योंकि ये सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर। अब हम area निकाल लेते हैं square का, तो Area of square ये होता है साइड मल्टीप्लाई साइड, यानी कि साइड हमारी कितनी आई है यहाँ पर 31 आई थी, तो यह 31 मल्टीप्लाई 31। जब हम 31 को 31 से मल्टीप्लाई कराएँगे तो आएगा 961, 961 सेंटीमीटर square. तो अब हमें यहाँ पर दोनों का area निकाल के ये पता चला कि Area of square जो है वो ज़्यादा है rectangle से, तो हम यहाँ लिख लेंगे कि area of square is more than area of rectangle. तो इस तरह से यहाँ क्वेश्चन जो है फिनिश हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 3 में हमें दिया है a door of length 2 metre and breadth 1 metre is fitted in a wall. मतलब एक दरवाजा है जिसकी लेंथ 2 मीटर है और ब्रेथ 1 मीटर है, वो एक दीवार में फिट है। The length of wall is 4.5 metre, जो दीवार की लेंथ है वो 4.5 मीटर है एंड ब्रेथ इज 3.6 मीटर और उसकी ब्रेथ जो है वो 3.6 मीटर है। Find the cost of white washing the wall, तो हमें कॉस्ट निकालनी है उस दीवार को व्हाइट वॉश करने की। If the rate of white washing the wall is rupees twenty per metre square, अगर जो रेट है व्हाइट वॉशिंग का दीवार को दीवार पे व्हाइट वॉश करने का वो है 20 रुपए पर मीटर square, मतलब एक मीटर square के 20 रुपए लगते हैं। तो आपको बताना है कि पूरी दीवार को अगर हम व्हाइट वॉश करेंगे तो कितने पैसे लगेंगे। तो देखिए जब कभी भी हम व्हाइट वॉश करते हैं तो हम दरवाजों पर नहीं करते, हम सिर्फ दीवार पर व्हाइट वॉश करते हैं। तो हमें क्या करना होगा, पहले हमें पूरी दीवार का area निकालना होगा जिसमें कि दरवाज़ा इंक्लूड होगा, और उसके बाद हम उसमें से दरवाजे को लेस कर देंगे तो वो area आ जाएगा जो व्हाइट वॉश करना है। तो हम वो area जो भी आएगा उसको हम कर देंगे रुपीज़ ट्वेंटी से मल्टीप्लाई, जिससे कि हमें ये पता चल जाएगा कि कितना, कितने पैसे जो है व्हाइट वॉश करने के लगेंगे। तो देखिए मैं आपको थोड़ा इससे समझाता हूँ। जैसे कि सपोज कीजिए ये एक वॉल है जिसमें कि एक डोर फिट है। अब ये जो है यहाँ पर 4.5 इसकी लेंथ मान लो यहाँ, और ये इसकी ब्रेथ, और दरवाज़ा जो है ये 2 मीटर लेंथ है इसकी और 1 मीटर ब्रेथ है। तो जब हम इसका area निकालेंगे पूरे दरवाजे का, दरवाजे का नहीं सॉरी दीवार का, उसमें से अगर हम दरवाजे का area माइनस कर देंगे, ठीक है, तो हमारे पास जो area आएगा वो इस तरह से बचेगा, जो व्हाइट वॉश करने के लायक होगा वो इस तरह का बचेगा। तो हमें इसी का यूज़ करना है। तो पहले हम यहाँ निकालेंगे कि Area ऑफ वॉल क्या होगा। तो जैसे कि वॉल जो है वो रेक्टेंगुलर फॉर्म में है तो area होगा इसका एल इंटू बी, यानी कि तो, आ, इसका area निकालने के लिए हम 4.5 मल्टीप्लाई 3.6। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको हटा के नीचे 10, इसको हटा के नीचे 10। अब यहाँ 45 और 36 की मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो आएगा हमारा वन सिक्स टू ज़ीरो और टेन इंटू टेन हो गया यहाँ पर हंड्रेड, तो यहाँ पर हो गया ये सिक्सटीन पॉइंट टू ज़ीरो ये मीटर square. ये जो है हमारे पास एरिया ऑफ वॉल हो गया। अब हम निकालेंगे एरिया ऑफ डोर, यानी कि दरवाजे का एरिया। दरवाजा भी रेक्टेंगुलर शेप में है तो इसलिए इसका भी एरिया हम इसी तरह से निकाल लेंगे, एल इंटू बी करके टू इंटू में वन, ये तो बहुत ईजी है कि यहाँ पर आ गया टू मीटर square. अब हम निकालेंगे area to be white washed, ठीक है, कितना एरिया वाइट वॉश किया जाएगा, तो पहले वो निकालते हैं। तो यहाँ लिखेंगे area to be white washed. तो area to be white wash निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले एरिया ऑफ वॉल में से हम माइनस कर देंगे एरिया ऑफ डोर को, ठीक है। तो एरिया ऑफ वॉल कितना आया हमारा, ये आया सिक्सटीन पॉइंट टू जीरो, इसमें से लेस होगा टू, तो जब इसमें से लेस होगा टू तो ये आ जाएगा हमारे पास fourteen point two zero metre square. अब देखिए यहाँ पर दीवार मतलब जितना एरिया हमें वाइट वॉश करना है वो ये है, उसमें से हमने जो है दरवाज़ा माइनस कर दिया। अब cost of one metre square white washing, अब हम ये लिखेंगे वॉशिंग, ये है rupees twenty, one metre square का ट्वेंटी है और हमें निकालना है cost of fourteen point two zero metre square white washing, ये कितने की होगी, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे रुपीज़ ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करा लेंगे फोर्टीन पॉइंट टू जीरो से। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई कराएंगे तो यहाँ पर लगा लेते हैं हम हंड्रेड, एक जीरो से यहाँ एक जीरो कट गई, इस वाली जीरो से ये जीरो कट गई, तो हम हमारे पास बच जाता है यहाँ यानी कि टू मल्टीप्लाई वन फोर्टी टू, तो टू को वन फोर्टी टू से मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा रुपीज़ टू एट्टी फोर, जो कि कॉस्ट होगी वाइट वॉशिंग की। तो पार्ट वन और पार्ट टू के अंदर हमने square और rectangle से रिलेटेड सभी फॉर्मूले जो है सीख लिए हैं। अब पार्ट थ्री के अंदर हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे जिसमें कि एरिया, अ, से रिलेटेड या पैरामीटर से रिलेटेड square और rectangle से रिलेटेड क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चन के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.